हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे channel every help in Hindi में। इस वीडियो में दोस्तों हम करने वाले हैं इस गाड़ी के इंजन का पूरा कूलिंग सिस्टम फ्लश, या नॉर्मल भाषा में बोल लो तो Radiator Flush. Radiator Flush मेरे को इसलिए करना है इस गाड़ी का क्योंकि ये गाड़ी चल रही थी बहुत दिनों से नॉर्मल पानी से ही, ठीक है, कूलेंट नहीं था इसमें, नॉर्मल पानी से चल चल के क्या है इसके पूरे कूलिंग सिस्टम में जंग लग गया है। तो अब हम चलते हैं गाड़ी के नीचे। गाड़ी के नीचे चलने से पहले आपको ध्यान रखना है गाड़ी ठंडी हो और रेडिएटर का ढक्कन खोल देना है ड्रेन कैप निकालने से पहले, ठीक है। ये मेरे पास मारुति Versa गाड़ी है। Maruti Eeco के भी किसी किसी मॉडल में ये मैंने देखा है कि ड्रेन प्लग आता है, किसी में नहीं आता है। मैंने 2019 मॉडल में देखा था तो उसमें ड्रेन प्लग नहीं था, मेरे को ये वाला नीचे का रेडिएटर का पाइप ही खोलना पड़ा था कूलेंट निकालने के लिए। तो मेरी गाड़ी में तो है, आप देख लेना, आपकी में नहीं है तो ये पाइप भी प्लास से दबा के निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और हाँ, इस ड्रेन प्लग को खोलने के लिए भी प्लास का ही यूज़ करना है आपको। देखो जिस तरीके से इस टाइम मैंने इसे प्लास से पकड़ा हुआ है, इस तरीके से आपको प्लास से खोलना है इसको। अब ये प्लास से ढीला हो चुका है और देखो नीचे पानी टपकना शुरू हो जाएगा अभी, और ये पानी टपकना शुरू हो गया। अब मैं गाड़ी में ऊपर चला जाता हूँ, मेरा क्या ऊपर से ही हाथ नीचे आ जाएगा, ऊपर से हाथ देने से ही। अब मैंने इसका ड्रेन प्लग निकाल दिया और जितना भी पानी था वो नि-, पूरा निकल गया है। ये हरा हरा जो दिख रहा है आपको, ये अंदर जमा हुआ जो थोड़ा बहुत कूलेंट था वो निकला है, ना कि ये मैंने कूलेंट निकाला है। वैसे पानी भर रहा था पूरा इस गा-, गाड़ी में। देखो इसके रेडिएटर में अंदर कितना जंग है, अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो इसकी नालियों के बीच में भी जंग भरा पड़ा है। देखना मेरी उंगली का क्या हाल हो गया है। एक बार मैं और उंगली से दिखाऊंगा आपको, इस बार ढंग से आया नहीं। ए अब देखना मेरी उंगली का क्या हाल होएगा, कितना जंग निकल के आएगा। ये देखो कितना जंग निकल के आया है। ये नॉर्मली उंगली घुसाने पे आया है, सिर्फ हल्का सा उंगली, हल्की सी उंगली रगड़ी है मैंने, ध्यान से देखो इसे, मतलब अंदर से हालत ऐसी हुई पड़ी है एकदम कबाड़ा। अब मैं ये रेडिएटर का नीचे वाला पाइप निकाल रहा हूँ। इस पाइप की क्लिप को भी आपको ऐसे ही निकालना है जैसे मैं प्लास से दबा के निकाल रहा हूँ। इसका भी आपको कारण बताऊँगा कि ये पाइप क्यों निकाल रहा हूँ। ये देखो प्लास से एक बार में क्लिप इसीलिए नहीं निकल पाई क्योंकि एक हाथ में मैंने मोबाइल पकड़ रखा था रिकॉर्डिंग करने के लिए, ठीक है। तो यार एक वीडियोज़ को लाइक कर दिया करो, कम से कम आपके लाइक से एक मोटिवेशन मिलता है नई वीडियोज़ बनाने के लिए। फ़िलहाल मेरे को इस पाइप को एक हाथ से निकालने में मैं प्रॉब्लम हो रही है, तो मैं आपको डायरेक्ट <clears throat> pipe निकालने के बाद ही दिखाता हूँ। देखो मेरा ये पाइप निकल चुका है। जब आपको ये पाइप वापस लगाना है तो जिस, जिस सरफेस पे से ये पाइप निकला है उस सरफेस पे हल्का हल्का एना बॉन्ड लगा देना है, ठीक है। वो भी उस सरफेस को पूरा सुखा के कपड़े से पोंछ के और अंदर से पाइप को भी थोड़ा सा पोंछ के कपड़े से, मतलब वहाँ पे नमी ना रहे तो हल्का सा बॉन्ड लगा के लगा देना है। आप देखो इस पाइप में से जो गंदा पानी निकला है उसके क्या हालत है। नीचे आप ये जो पानी के नीचे बैठा हुआ देख पा रहे हो, ये पूरा जंग है और कुछ नहीं है। मैं अभी आपको इस पानी को बिखेर के दिखाता हूँ क्या हालत है जंग की।
ये देख रहे हो क्या हालत है जंग की, इसमें एक बॉन्ड का टुकड़ा भी तैर रहा है। बॉन्ड इतनी भी मत लगा दिया, लगा देना यार कि मतलब उसके पार्टिकल कूलेंट या पानी में मिक्स होने लगे। ये बेकार में कहीं ना कहीं ब्लॉकेज का ही कारण बनते हैं और कुछ नहीं। देखो जंग की क्या हालत है अंदर, नीचे देख पा रहे हो बाल्टी में कितना जंगी जंग इकट्ठा हो रहा है। ये तो बिना फ्लश के है इतना, ये हालत तो देखो कितनी बुरी हालत है। ये हालत तो बिना फ्लश के है, फ्लश करके तो सोचो क्या होगी। ये जंगी तो इंजन का कबाड़ा कर देता है। ये पाइप मैंने इसलिए निकाला था, देखो अब मैं ऊपर पानी पाइप से डाल रहा हूँ रेडिएटर में, ठीक है। ये पाइप मैंने इसलिए निकाला था, मेरे को ये चेक करना था कि गाड़ी का रेडिएटर चौक तो नहीं है, रेडिएटर को बाहर निकाल के साफ़ करने की ज़रूरत तो नहीं है। अब देखो ये पाइप फ़िलहाल मेरे से ढंग से लग नहीं रहा है, इसलिए ऊपर पानी फेंक रहा है, ठीक है। ये देखो मैंने ढंग से पाइप लगा दिया। अब मैं आपको गाड़ी के नीचे ले जाके दिखाता हूँ। देखो ऊपर से पानी नहीं आ रहा, जो पानी नीचे बह के जा रहा है नीचे ही बह रहा है वो, और फ्रीली निकल रहा है एकदम नीचे। अगर रेडिएटर चौक होता तो ये पानी इस तरीके से फ्रीली ना निकलता, बल्कि ऊपर बैक मारता जहाँ पे मैंने पाइप लगा रखा है। तो इससे मेरे को ये कंफर्म तो हो गया कि मेरे को अपना रेडिएटर खोल के साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, मैं ऐसे ही इसमें Flush कर सकता हूँ गाड़ी में लगे लगे ही। एक बात जो मैं आपको बताने भूल गया, आपको गाड़ी का Thermostat Valve निकाल लेना है Radiator Flush करने से पहले। इस गाड़ी का Thermostat Valve निकालने की मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thermostat Valve निकालने से क्या होगा, इंजन से रेडिएटर में कूलेंट और रेडिएटर से इंजन में कूलेंट आराम से सर्कुलेट हो जाएगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। तो मैंने अपना ये रेडिएटर का पाइप नीचे वाला और ड्रेन प्लग लगा दिया है। अभी मैंने इस पाइप पे बॉन्ड वगैरह कुछ नहीं लगाई है। बॉन्ड मैं जब लगाऊंगा जब मैं परमानेंटली करूँगा, मतलब कूलेंट डालते टाइम। अभी जो मैं Radiator Flush का मिक्सचर डालूंगा उसे निकालने के बाद ढंग से बॉन्ड लगाऊंगा। अभी मैं इसमें नॉर्मल पानी ही डाल रहा हूँ। पहले पहले हमें थोड़ा सा नॉर्मल पानी डालना है। तो अब मैंने यहाँ पे लिया है ये वाइट विनेगर। ये वाइट विनेगर की मेरी बड़ी वाली बोतल है, इसलिए मैं इसमें से आधी यूज़ करूँगा और आधी को मैं बाद के लिए कभी संभाल के रख लूँगा, कभी बाद में ज़रूरत पड़े तो। देखो मैंने इसमें से आधी बोतल डाल दी है, आपको रिकॉर्डिंग इसलिए नहीं दिखाई जिससे वीडियो लंबी ना हो। विनेगर डालने के बाद हमें इसमें नॉर्मल वाटर थोड़ा सा दोबारा मिक्स करना है। देखो नॉर्मल वाटर ही मिक्स कर रहा हूँ मैं, और ये बस इतना बहुत है, लगभग आधे मग्गे के करीब। ये मैं डाल रहा हूँ इसमें ईजी का पाउच। ये भी कहीं ना कहीं जंग की पकड़ को कमज़ोर ही करेगा, पर करना ये सब जब ही ये देसी जुगाड़ जब आप एक्सपर्ट हों। ईजी का पाउच मिलाने के बाद मैंने इसमें मिलाया था थोड़ा सा और पानी। पानी मिलाने के बाद इसमें मैं दोबारा से अब ये डाल रहा हूँ बेकिंग सोडा बेकिंग सोडा भी क्या करेगा, मतलब इन तीनों का मिक्सचर जो है वो जंग को काटेगा, तीनों चीज़ें मिलके जंग को काटेंगी। मेन हाथ इसमें रहेगा इन दो चीज़ों का, बेकिंग सोडा का और विनेगर का। इन दो चीज़ों की मदद तीसरा हमारा इजी का पाउच कर देगा। बेकिंग सोडा डालने के बाद मैं इसे पानी भर भर के पूरा ऊपर तक फुल कर दूंगा। पानी डालते टाइम झाग बन बन के आपको पानी डालने का रास्ता ब्लॉक करेंगे, उनको आपको फूंक मार फोड़ते रहना है। तो अब मैंने इसे ऊपर तक फुल कर दिया है। अब हम करेंगे गाड़ी स्टार्ट। अब हम इसकी कैप को बंद करके गाड़ी स्टार्ट तब तक के लिए छोड़ देंगे जब तक कि हमारी गाड़ी के रेडिएटर का फ़ैन एक बार घूम के बंद ना हो जाए। रेडिएटर का फ़ैन चलने का इंतज़ार हम इसलिए करते हैं, रेडिएटर का फ़ैन चलना ही इस बात की पहचान है कि गाड़ी के इंजन में पानी ढंग से सर्कुलेट हो गया है। दोस्तों देखो हमारी गाड़ी का रेडिएटर फ़ैन चल चुका है। रेडिएटर फ़ैन चलना इस बात की पहचान है कि ये जो हमने मिक्सचर बना के डाला है ये हमारी गाड़ी के इंजन की पानी की एक एक लाइन में पहुंच चुका है। आप इसी मिक्सचर से अपने गाड़ी के रिजर्वर टैंक को भी साफ़ कर सकते हो। हमें ऐसा नहीं करना है कि मतलब गाड़ी का पूरा कूलिंग सिस्टम तो Flush कर दिया और रिजर्वर टैंक हमारा ऐसे ही पड़ा है एकदम कबाड़ सा, उसमें जंग के पार्टिकल हैं, मतलब गंदे पानी के पार्टिकल हैं। इसलिए रिजर्वर टैंक साफ़ करना बिल्कुल भी मत भूलना। पता लगा कूलिंग सिस्टम पूरा Flush कर दिया और रिजर्वर टैंक को छोड़ दिया तो आपके पूरे कूलिंग सिस्टम को दोबारा से कबाड़ा ही हो जाएगा। तो अब हमारी गाड़ी गर्म हो चुकी है और ये जो हमने मिक्सचर डाला था ये हमारी गाड़ी के पूरे कूलिंग सिस्टम में घूम चुका है। अब हम कर देंगे गाड़ी को बंद और छोड़ देंगे पूरे 24 घंटे के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबा लेना, जिससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे अपलोड करने के साथ ही। और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, इंस्टाग्राम आईडी आपको दीक्षित तुमपुर के नाम से स्क्रीन पे दिखाई दे रही है। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।